क्या अच्छा लगता है आप?
मुझे सेवा करना बहुत पसंद है।
क्या बात।
जैसे
सुनना चाहता हूँ, आप पढ़ी लिखी नहीं है?
जी, मैं पढ़ी लिखी हूँ, ऐसी बात नहीं है मैंने
क्या क्या किया हुआ है आपने? तो आपको उनसे डर नहीं लगता?
मुझे किसी से डर नहीं लगता।
निर्दलीय प्रत्याशी हैं।
और उनको मतलब खड़ा किया गया है, वो बता रही थी कि वो अपने मन से खड़ी नहीं हुई कि अभी उनका चार दिन का वो कहते हैं चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात है, तो वही है।
चलिए ठीक।
चार दिन बाद वो भी भारतीय जनता पार्टी में आएंगी। अभी उनको मेरे बारे में जानकारी नहीं है कि मैं क्या हूँ <laughs> और मैं उनसे बस इतना ही कहना चाहूँगी कि ओवर कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा नहीं होता है। और
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से KIA News की स्पेशल सीरीज किया इंटरव्यू में। दोस्तों, आज हम आपसे जिस हस्ती को रूबरू कराने वाले हैं वो भारतीय जनता पार्टी से प्रत्याशी हैं श्रीमती कामिनी सुरेंद्र राठौर जी। कामिनी जी, सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका KIA News में।
बहुत बहुत धन्यवाद भाई साहब।
तो आ, कैसा लग रहा है, पहली बार चुनाव लड़ रही हैं, सब चमक धमक और लोगों की आ, भीड़ भाड़ और ये सब में कैसा महसूस कर रही हैं?
जी नमस्कार, मैं मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। जैसे जनसंपर्क के लिए निकल रही हूँ तो आपने भी देखा होगा और मैंने भी देखा है कि आज से पहले इतनी भीड़ कभी भी मैंने नहीं देखी है जनसंपर्क में। जो भी चुनाव पहले भी हुए हैं उसमें भी नहीं देखी है। तो मुझे काफ़ी ज़्यादा जनता से सपोर्ट मिल रहा है और हमारे भारतीय जनता पार्टी के जो भी कार्यकर्ता हैं उनसे सपोर्ट मिल रहा है। हमारे माननीय विधायक मनीष असीजा जी हैं, वो भी मेरे साथ हैं। हमारे बड़े भाई <clears throat> Rakesh संखवार जी अध्यक्ष, वो भी मेरे साथ हैं। और बड़ी बुजुर्ग माता बहनें सब मेरे साथ हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है।
जी, तो आप पहले भी भारतीय जनता पार्टी से प्रत्याशी रहे हैं और आप भी भाजपा से हैं, तो आपको क्या लगता है कि क्या उनमें कमियां रह गई जो आप पूरी करना चाहती हैं?
जो भी शहर में कमियां रह गई हैं उनको मैं अच्छे से पूरा करूंगी और आगे बढ़ाऊंगी। और जो अभी स्मार्ट सिटी का दर्जा दिया गया है, लेकिन स्मार्ट सिटी बनी नहीं है, उस उसको स्मार्ट सिटी बनाएंगे, ऐसी स्मार्ट सिटी बनाएंगे जो आगे देखने का पाँच साल में आगे देखने काबिल हो।
तो अच्छा, मुझे ये बताइए कि आ, आपके बारे में ये आ, कहा जा रहा है, सोशल मीडिया पर भी अफवाह फैलाई जा रही है, आ, मुझे नहीं पता कि ये अफवाह है कि सच है, बट मैं आपके मुंह से सुनना चाहता हूँ, आप पढ़ी लिखी नहीं है?
जी, मैं पढ़ी लिखी हूँ, ऐसी बात नहीं है कि मैंने <laughs> मैंने बीए राजनीतिक शास्त्र से किया है और एमए हिंदी से किया है।
क्या क्या किया हुआ है आपने? क्या बात है, आपने राजनीतिक शास्त्र से किया है, तो फिर तो आप बिल्कुल काबिल हैं पॉलिटिक्स में आने के लिए।
जी बिल्कुल।
जी, तो ये कब किया आपने?
ये मैंने किया है सन दो हज़ार ग्यारह में फाइनल थी मेरी बीए।
अच्छा, शादी को कितने साल हो गए आप?
शादी को आठ सालों पे।
चूँकि आप एक गृहिणी हैं और तो आपके पति के बारे में वो एक राजनेता हैं, निवर्तमान वो पार्षद भी रहे, तो आपको उन्होंने कुछ राजनीति के गुर नहीं सिखाए इतने सालों में?
जी बिल्कुल, वो मेरी शादी हुई उससे पहले से, मेरी शादी सन 2014 में हुई, उससे पहले से वो जुड़े हुए थे।
जी।
पहले आरएसएस में थे, फिर वो महानगर मंत्री हुए, फिर पार्षद हुए।
जी।
तो मेरी शादी के बाद वही है कि कंबाइंड फैमिली में हम रहते थे और बड़ा बड़ी फैमिली थी, तो फिर उसके बाद बच्चे बच्चों को संभालना, बड़ी फैमिली को संभालना, इसलिए मतलब उन्होंने तो राजनीतिक के बारे में बहुत कुछ बताना और जोड़ना चाहा, लेकिन वही मैं इतना बिजी थी इसलिए मैं इतना
नहीं कर पाए।
नहीं कर।
चलिए, तो अब क्या लगता है आपको कि अब आप अचानक से राजनीति के क्षेत्र में आई हैं?
उनको भी मुझ पे बहुत विश्वास है, तभी तो उन्होंने मुझे इस काम के लिए नीचे उतारा है और मैं भी उनके विश्वास पे खरी उतर के दिखाऊंगी।
आप, आप ये बताइए कि अब आप जब राजनीति के क्षेत्र में कूद ही गई हैं, ये जो राजनीति का युद्ध है, इस मैदान में आप उतरी हैं, तो आप किन रणनीतियों के साथ उतरी हैं, कैसे करेंगी?
देखिए, जैसे हैं सभी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने, जैसे विधायक माननीय मनीष असीजा जी ने, अध्यक्ष जी ने मुझ पे विश्वास जताया और मेरे श्रीमान सुरेंद्र सिंह राठौर जी ने विश्वास जताया है, वैसे ही मैं उनके मतलब कार्यों पे खता खरा उतरने की पूरी कोशिश करूंगी।
जी अच्छा, तो आप ये बताइए।
जो भी चुनौतियां आएंगी उनका सामना करूंगी डट के।
जी जी, बहुत अच्छी बात है आपने कही। अब मुझे ये बताइए कि फ़िरोज़ाबाद में आप क्या कमियां देखती हैं, क्योंकि आप बाहर भी निकली, आपने बताया बच्चों को छोड़ने जाना और ये सारी चीज़ें आप करती हैं, तो क्या कमियां आपने फ़िरोज़ाबाद में देखी हैं जिन्हें आप दुरुस्त करना चाहती हैं?
जी, सबसे पहले तो मैं ये जो जाम वगैरह रहता है शहर में, उससे निजात, जनता को उससे निजात दिलाऊंगी। और मैंने देखा है जैसे बच्चों को स्कूल छोड़ने जाती हूँ तो बारिश के टाइम में पानी भरा रहता है, गड्ढे होते हैं, उनको भरवाऊंगी। और सा, साफ सफाई का बहुत ही ध्यान रखूंगी जिससे कि संक्रमण ना फैले शहर में। तो ये सब है, पेयजल है, हाँ पेयजल है, जल भराव है और जो भी मतलब जनता की
तो ये देखिए, ये चीज़ें आपने जी आपने आपने ये चीज़ें बताई, ठीक है ठीक है, मैं समझा। आपने ये चीज़ें बताई कि जल भराव की समस्या है, गड्ढे हैं, तो ये तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी। पहले जब योगी आदित्यनाथ जी मुख्यमंत्री बने थे तो उन्होंने कहा था कि तीस दिन के अंदर हम गड्ढा गड्ढा मुक्त कर देंगे प्रदेश प्रदेश को। तो आपने इतने दिनों में क्यों नहीं कर पाया फिर?
काम तो बराबर चल ही रहा है और कहीं रुका नहीं है। को शहर भी बड़ा है तो चल ही रहा है, जो रह गया है उसको करवाएंगे और फिर दोबारा वापस भी तो हो जाता है।
चलिए, राजनीति के में के क्षेत्र में आप नहीं आई हैं और लोग आपको नहीं जानते अभी, तो बस छोटे छोटे क्वेश्चन हम आपसे पूछेंगे, जैसे कि आपका नाम, पति,
कामिनी राठौर, श्रीमान सुरेंद्र सिंह राठौर,
अच्छा, कितने साल हुए आपकी शादी को, क्या अच्छा लगता है आप?
आठ साल। मुझे सेवा करना बहुत पसंद है।
क्या बात,
जैसे कि मैं कभी भी पहले मतलब जब भी पूजा करती थी, अभी मैंने नवरात्रों में व्रत भी रखे थे, तो मैंने कभी ये सोचा नहीं था कि मैं मुझे भगवान मुझे मेयर बनाए, लेकिन मैं हमेशा भगवान से सिर्फ इतना ही कहती थी, भगवान कुछ ऐसा करो, जैसे मैं देखती थी, टीवी देखती थी, सीरियल वगैरह देखती थी, उनमें देखती थी कि मतलब महिलाएं आगे हैं और कि कहीं लंगर हो रहा है तो कहीं वो ड्रेसें वितरित कर रही हैं, ये सब चीज़ें।
महिलाएं आगे हैं।
तो मैं बस सिर्फ भगवान से ये कहती थी कि मुझे इस काबिल बनाओ, मुझे भी मतलब अपना, मुझे अपने नाम से लोग जाने, बस भगवान से सिर्फ इतनी ही प्रार्थना करती थी। और मैंने कभी भगवान से कभी कुछ नहीं मांगा। और आगे भी मैं यही कहना चाहती हूँ, मुझे कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ मैं नाम के लिए ही आई हूँ, मेरा नाम मुझे मतलब मेरे नाम से लोग जाने।
कौन कहता है कि आप राजनीतिज्ञ नहीं हैं? क्योंकि आपने जो जवाब दिया है ना, वो टिपिकल राजनीति वाला जवाब है कि मुझे सेवा करना पसंद है। मैंने पूछा कि आपको क्या पसंद है, ये बहुत अच्छा आपने जवाब दिया, मुझे बहुत अच्छा लगा। अच्छा, आप फिरोजाबाद की जनता से आप क्या अपील करना चाहती हैं? चार मई को चुनाव है, तो क्या अपील आप करना चाहती हैं?
नमस्कार, मैं कामिनी राठौर फ़िरोज़ाबाद नगर निगम से मेयर पद की प्रत्याशी हूँ। फ़िरोज़ाबाद की जनता से अपील करती हूँ कि आने वाली चार तारीख को कमल के सामने वाला बटन दबाकर भारी बहुमत से भारतीय जनता पार्टी को जिताएं और भारतीय जनता पार्टी की विजय ही आप सभी भाई बहनों की विजय।
अच्छा, कमल का ही बटन क्यों दबा, किसी और का क्यों नहीं दबा?
मेरा चुनाव चिन्ह कमल का फूल है और भारतीय जनता पार्टी का भी चुनाव का चिन्ह कमल का फूल है। और आ, हम सब देख भी रहे हैं कि देश में जो कार्य हुए हैं वो भारतीय जनता पार्टी से ही हुए हैं। सन 2014 से पहले कोई कार्य क्या हुए थे?
चलिए, अच्छा ये बताइए, अभी आपने भारतीय जनता पार्टी का नाम लिया, फिरोजाबाद में जो आपके समकक्ष, जो भी आपके प्रतिद्वंदी के रूप में Samajwadi party, Bahujan Samaj party, Congress party, Aam Aadmi party और निर्दलीय प्रत्याशी भी खड़े हैं, तो आपको उनसे डर नहीं लगता?
मुझे किसी से डर नहीं लगता, बल्कि जब वो लोग मेरे सामने, अभी तो मैं केवल वो जो वैसे से वो पंपी हैं, वो मुझे जिस दिन मैं नामांकन करने गई थी उस दिन मिली थी और मुझसे मेरी उनसे बात हुई थी, तो उन्होंने मुझे आशीर्वाद दिया था, जबकि वो मतलब वोटिंग के लिए खड़ी हुई हैं और उन्होंने मुझे आशीर्वाद दिया कि बेटा आप जीत के आओगे। और ऐसा उनका भी मानना है, लोगों का भी मानना है और ऐसा मेरा भी मानना है कि उनका आशीर्वाद कभी खाली नहीं जाता है।
बिल्कुल नहीं जाएगा। तो चलिए, अच्छा, एक निर्दलीय प्रत्याशी हैं,
और उनको मतलब खड़ा किया गया है, वो बता रही थी कि वो अपने मन से खड़ी नहीं हुई हैं।
चलिए ठीक है, एक निर्दलीय प्रत्याशी हैं उज्जवल गुप्ता, वो बड़ा आप पर तीखा टिप्पणी करती हैं, तो क्या आपको लगता है कि मतलब वो जो कह रही हैं वो सही कह रही हैं? आप कहाँ तक आप उनकी बात को सच समझती हैं और कहाँ तक आप लगती है कि वो जो आरोप लगा रही हैं वो सरासर गलत हैं, और आप उन पर कैसे खरा उतरेंगी जो वो आरोप लगाती है उस पर?
मैं उनके बारे में कुछ मतलब गलत नहीं कहना चाहती हूँ, वो जो कर रही हैं उनके हिसाब से सही है और मैं उनसे बस इतना ही कहना चाहूँगी कि ओवर कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा नहीं होता है। देखिए वो जो अभी उनको मेरे बारे में जानकारी नहीं है कि मैं क्या हूँ <laughs> वो उन्होंने अपना तो बता दिया है लेकिन उन्हें मेरे बारे में जानकारी नहीं है। अब मैं जनता में आई हूँ तो अब लोग मुझे भी जानेंगे, तब जानकारी होगी उनको भी कि मैं क्या हूँ। अब मैं अगर ज़्यादा नहीं बोल रही हूँ तो इसका मतलब मैं ये नहीं है कि मैं पढ़ी लिखी नहीं हूँ या जनता को नहीं संभाल सकती हूँ, जनता की सेवा नहीं कर सकती हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। आ, मुझे तो बल्कि ये और लगता है कि अभी उनका चार दिन का वो कहते हैं ना चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात है, तो वही है। चार दिन बाद वो भी भारतीय जनता पार्टी में आएंगी और मुझे पूरा विश्वास है और उनके लिए भी अच्छा है अगर वो आ, आती हैं तो।
ठीक है, चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। और आज ये ये मिथ जो था कि आप बोल नहीं सकती हैं, आप बोलती नहीं हैं, तो यहाँ पर आकर के टूट गया और हमें लगता है कि आपने बहुत अच्छा बोला जो भी आज आपने किया। हमें आप हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।